Hi friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज अडेनियम की साल में एक बार हार्ड pruning करना, कटिंग करना क्यों ज़रूरी है और कटिंग pruning कौन से मंथ में करना बेस्ट होता है, कटिंग pruning के बाद अडेनियम प्लांट की कैसी देखभाल करें कि हमारा प्लांट ख़राब ना हो, उसे फंगस ना लगे, हमारा अच्छे से प्लांट सरवाइव करे। कटिंग pruning के बाद प्लांट को पानी कब दे, किस तरह से प्लांट की कटिंग pruning करे, ग्राफ्टिंग वाला प्लांट हो तो उसकी कैसी कटिंग pruning करे, कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण सावधानियाँ कटिंग करने के बाद प्लांट की रखनी पड़ती है ताकि प्लांट हेल्दी हो, अच्छे से चले। कभी-कभी अडेनियम प्लांट एक गलती से भी ख़राब हो सकता है। तो उसके पहले हम ये देखिए, आपके सामने जो प्लांट है ये हमारे चौदह पंद्रह साल के मदर प्लांट है दोनों। देखिए कितना सुंदर लुक आ रहा है, बोनसाई लुक इसे आया है दोनों प्लांट को। ये एक साल पहले जब हमने मार्च महीने में इसकी हार्ड pruning की थी, फिर न्यू ग्रोथ हुई थी, तब का वीडियो है। और इसके बाद हमारे ये दोनों प्लांट कितने हेल्दी हो गए थे, कितने ज़्यादा फ्लावरिंग कर रहे थे। हर समय आपसे इसकी फ्लावरिंग, इसकी ग्रोथ शेयर करते ही थे। ये हमारे दोनों प्लांट चौदह पंद्रह साल के होने के बाद भी आज तक इसे कभी भी कोई भी ब्रांच को भी प्रॉब्लम नहीं आया है, कभी भी ब्रांच में, कोडेक्स में फंगस नहीं लगा है, एक भी ऑपरेशन आज तक इसका करना नहीं पड़ा है। तो हमारा अनुभव यही कहता है, हम जिस तरह से हमारे अडेनियम प्लांट की सेवा करते हैं, केयर करते हैं, वही आपसे शेयर करते हैं और इसलिए हमारे प्लांट्स हमेशा हेल्दी भी बने रहते हैं, साल भर फ्लावरिंग भी करते हैं, कभी भी डॉर्मेंसी में हमारे प्लांट जाते नहीं हैं, साल भर हरे भरे रहते हैं। बहुत बार बोल चुके हैं, आज फिर से बोल रहे हैं, क्योंकि हर जगह का वातावरण अलग होता है, सब जगह प्लांट की केयर अलग-अलग की जाती है। हम हमारा ही अनुभव आपसे हमेशा शेयर करते हैं और हमारा पानी देने का भी तरीका अलग है। पंद्रह सालों से यही इनके साथ करते आ रहे हैं, वही आपसे शेयर करते हैं हमेशा। हर दूसरे तीसरे दिन हम अडेनियम प्लांट को विंटर में पानी देते हैं, समर में डेली या दूसरे दिन पानी देते हैं, ऐसा हमारा पानी देने का तरीका है। और हमेशा बारिश में ही रखते हैं, कितनी भी बारिश हो। कहने का मतलब हमारा ये है, ये बातें अभी शेयर करने का मतलब ये है, अभी आपको ये प्लांट दिखा रहे हैं कितने हेल्दी लग रहे हैं और सही में बहुत ही स्वस्थ प्लांट है, हमेशा रहते हैं, इसलिए बार-बार हम ये प्लांट के बारे में बोलते हैं।
तो ठीक है फ्रेंड, चलिए मेन मुद्दे पे आते हैं, जो आज का सब्जेक्ट है उसके ऊपर आते हैं। अभी आपको जो प्लांट दिखाए थे वो एक साल पहले के प्लांट थे। उसके बाद देखिए कितनी इसकी हाइट बढ़ गई थी। अभी इसकी पत्तियाँ ख़त्म हो गई है। ब्रांच के ऊपर से आपको इनका अनुभव आ रहा होगा कि कितना घना हेल्दी था और फ्लावरिंग से तो हमेशा भरा रहता था। अभी तक फ्लावर थे, अभी थोड़े कम हो गए हैं। हमने आज इसकी भी हार्ड pruning की है, वो भी शेयर करते हैं। और साथ में जो हम हार्ड pruning करते हैं उसके बाद क्या-क्या सावधानियाँ रखनी पड़ती है वो भी शेयर करते हैं। तो सबसे पहले आप जानिए फ्रेंड्स कि हमेशा अडेनियम प्लांट की फरवरी मार्च में हार्ड pruning करनी चाहिए। हार्ड pruning करेंगे फरवरी मार्च में तो बहुत सारे एक ब्रांच को न्यू न्यू ब्रांच बहुत सारी ब्रांच आएंगी, आपका प्लांट घना होगा, बुशी होगा और बहुत ही सुंदर लुक आएगा। तो ये तो सबसे पहला कारण है हार्ड pruning करने का। जितने आप हार्ड pruning करेंगे, जितने अच्छे से कटिंग करेंगे तो हर ब्रांच में अभी जितनी ब्रांच है इससे चार पाँच गुना बढ़ जाएंगी ब्रांचेस, तो प्लांट का लुक और बहुत अच्छा लगेगा, घना होगा। और घना होगा तो जितनी ज़्यादा ब्रांचेस उतनी ज़्यादा फ्लावरिंग प्लांट करेगा। साल में एक बार हार्ड pruning करने से ये बोनसाई लुक आ जाता है प्लांट को। ज़्यादा हाइट बढ़ने से इसका लुक ख़राब होता है। देखिए अभी इसकी हाइट बहुत बढ़ गई है और जो पहले हमने प्लांट दिखाए थे उसमें और इसमें कितना फ़र्क है। तो इसलिए हार्ड pruning बहुत ज़रूरी है। बहुत सुंदर लुक आता है, बोनसाई प्लांट बन जाता है आपका। तो इसकी हाइट मेंटेन रखना बहुत ज़रूरी है। ये हार्ड pruning करेंगे तो इसकी हाइट मेंटेन रहेंगी। दूसरा कारण है, हार्ड pruning करेंगे आप तो जितनी भी एनर्जी अभी तक ब्रांच बढ़ाने में, फ्लावरिंग में, पत्तियों में अडेनियम का प्लांट लगा रहा था, तो हार्ड pruning के बाद इसके कोडेक्स मोटे बनने में मदद होंगी। जितनी एनर्जी अडेनियम का प्लांट ब्रांच में, फ्लावरिंग में, पत्तियों में लगा रहा था, तो अभी उसका ध्यान कोडेक्स मोटे बनने में चले जाएगा, तो अपने आप कोडेक्स मोटा हो जाएगा। तो इस तरह से ये दो कारण बहुत ही महत्वपूर्ण है हार्ड pruning करने के लिए। तो इसलिए साल में एक बार हार्ड pruning की जाती है इसका कोडेक्स मोटा बनाने में और ब्रांचेस को बढ़ाने में। हम इसकी हार्ड pruning कर लेते हैं। हार्ड pruning का करते वक्त का वीडियो आपको नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि एक हाथ में मोबाइल रखो और एक हाथ से प्लांट की pruning करो, ये पॉसिबल नहीं है क्योंकि ब्रांचेस इसकी बहुत मोटी-मोटी है। तो किस तरह से हमने हार्ड pruning की है आपको दिखाते हैं।
देखिए इस तरह से दोनों प्लांट की जो मदर प्लांट है चौदह पंद्रह साल के, उनकी हार्ड pruning हमने की है। तो ब्लेड से, इस ब्लेड से हमने हार्ड pruning की है। जब भी प्लांट की कटिंग हार्ड pruning करना हो तो ब्लेड से करिए, शार्प होना चाहिए या कोई आपके पास कटर हो तो उससे भी कर सकते हो, लेकिन साफ़ सुथरा हो, न्यू हो, ये ख्याल रखिए। या पुराना कटर हो, शार्प हो तो उसे कट करने के पहले, adenium की ब्रांचेस कट करने के पहले सैनिटाइज ज़रूर करें, क्योंकि इसे अच्छा कटर नहीं हो, नहीं होगा, उसे कोई फंगस लगा होगा तो प्लांट को भी फंगस लगने का डर होता है। हमेशा हम ब्लेड से ही कितनी भी मोटी ब्रांचेस हो, ब्लेड का ही यूज़ करते हैं। यूज़ करके तुरंत उसे फेंक देते हैं। न्यू न्यू ब्लेड हम हर बार लेते हैं। तो इस तरह से देखिए हार्ड pruning हमने की है। जब भी आप ब्रांच को कट करें, एक इसमें कट होना चाहिए, ऐसा ख्याल रखिए। ब्रांच को कट करते वक्त इसमें से लिक्विड निकलता है, वो पॉइजनस होता है, तो ध्यान रखिए। वर्क होने के बाद अच्छे से हाथ को वॉश कीजिए, आँखों को हाथ नहीं लगना चाहिए, इसका ख्याल रखिए। तो इस तरह से एक प्लांट की हमने कटिंग अच्छे से कर दी है, दूसरे प्लांट को भी करते हैं। तो मिलते हैं दूसरे प्लांट की कटिंग करने के बाद। हार्ड pruning करने के बाद ये दोनों adenium के प्लांट बहुत रिलैक्स फील कर रहे हैं, क्योंकि सर पे बड़ी बड़ी ब्रांचेस थी, फ्लावरिंग थी, तो अभी इन्हें थोड़ा रिलैक्स लग रहा होगा। हमें भी अच्छा नहीं लग रहा था, फ्लावर से भरा प्लांट हार्ड pruning करें, लेकिन मजबूरी थी, वक्त निकलते जा रहा था, अप्रैल मंथ आ रहा था, तो हार्ड pruning करना बहुत ज़रूरी था इनके। हार्ड pruning के बाद, कटिंग के बाद जो कट पोर्शन होता है उसे ज़्यादा देर तक खुला नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि वहाँ से कट पोर्शन से फंगस जल्दी ही अंदर जाएगा तो प्लांट ख़राब होने की संभावना होती है। तो तुरंत ही इसे फंगीसाइड का पाउडर लगाइए, हल्दी का पाउडर लगाइए, दालचीनी का पाउडर लगाइए, ये तीनों भी बहुत अच्छा वर्क करते हैं। फर्स्ट टाइम हम फंगीसाइड का यूज़ कर रहे हैं ये बारिश से, क्योंकि उसके पहले हम फंगीसाइड का पाउडर का यूज़ नहीं करते थे, लेकिन पड़ा है बहुत दिनों से हमारे पास, तो फंगीसाइड पाउडर हमने लगा दिया है। तो उसके पहले हम दालचीनी और हल्दी का ही यूज़ करते थे, तो आप वो भी कर सकते हो, बहुत अच्छा वर्क करता है ये तीनों भी। तो कट पोर्शन में अच्छे से दबा दबा के प्रेस करके वहाँ फंगीसाइड पाउडर, दालचीनी का पाउडर या हल्दी का पाउडर कट पोर्शन में ज़रूर लगाइए। फिर से सेफ्टी के लिए दो दिन के बाद फंगीसाइड पाउडर, हल्दी का पाउडर, दालचीनी का पाउडर कटे हुए पोर्शन में ज़रूर लगाइए। तो चलिए आपको दूसरे प्लांट को भी हमने हार्ड pruning की है तो वो भी आपको दिखाते हैं। तो इसका कोडेक्स, इसकी ब्रांचेस देखिए कितनी मोटी मोटी है।
तो चलिए बाकी के भी प्लांट आपको दिखाते हैं और बाकी बची केयर टिप्स भी आपको बताते हैं। तो कटिंग pruning के बाद, हार्ड pruning के बाद अडेनियम प्लांट को हमेशा सनलाइट में रखना चाहिए, कभी भी ब्राइट लाइट में नहीं रखें, क्योंकि जो कट पोर्शन होता है वो जल्दी सूखने में मदद करेगा। सनलाइट में रखेंगे तो ब्राइट लाइट में रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। जितनी इसे कट पोर्शन में सनलाइट मिलेंगी उतने जल्दी ये घाव भर जाएगा। जो कट पोर्शन होता है तो वहाँ से फंगस जाने का डर नहीं रहेगा। पूरे सनलाइट में रखेंगे तो कट पोर्शन जल्दी भर जाएगा। और ये देखिए, ये बाकी जो हमने आठ दिन पहले इसकी हार्ड हार्ड pruning की थी, बहुत सारे यहाँ प्लांट है, ग्राफ्टिंग वाले भी प्लांट है। जो आपके सामने दिख रहा है ये छः कलियों वाला अडेनियम का प्लांट है, इसकी भी हमने हार्ड pruning की है। तो हार्ड pruning के बाद जो कट पोर्शन होता है दस दिन तक उसे पानी नहीं लगना चाहिए, पानी के छींटे भी कट पोर्शन पे नहीं पड़ना चाहिए, इस बात का ख्याल रखिए। कटिंग pruning के बाद दो दिन के बाद आप मिट्टी में पानी दीजिए, लेकिन कट पोर्शन पे पानी नहीं चढ़ना चाहिए। एक बूंद भी पानी कट पोर्शन से अंदर चला गया तो प्लांट भी ख़राब होगा, फंगस अंदर जाएगा और कोडेक्स भी ख़राब होगा, तो पूरा का पूरा प्लांट ख़राब होने की संभावना होती है। इसलिए हमेशा हम हार्ड pruning फरवरी मार्च में करते हैं, क्योंकि सनलाइट भी तेज होती है। वैसे बारिश का टेंशन नहीं रहता है, लेकिन इस बार बारिश का टेंशन है। वैसे बारिश कब आती है कब जाती है कुछ भी पता नहीं होता है, लेकिन जो मंथ इनके कटिंग pruning के लिए दिया है उस मंथ में करना ज़रूरी होता है। अगर आपको ऐसा लग रहा है बादल है, बारिश आ रही है, तो वैसे वक्त में आप प्लांट की हार्ड pruning नहीं करना चाहिए। हम भी लेट हो गए क्योंकि होली से बारिश थी तो बादल भी थे, तो हमने रिस्क नहीं लिया था। उसके बाद ही हमने अच्छे सनलाइट होने के बाद ही हमने हार्ड pruning सभी प्लांट को देख देख के की है, एक साथ नहीं की है। देखिए इसको अच्छे से फुटाव हो रहा है। अभी भी इस पे फंगिसाइड पाउडर है, क्योंकि हम दो तीन बार कोट चढ़ाते हैं फंगिसाइड पाउडर का, कोई भी रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। तो इस तरह से कट पोर्शन का पंद्रह दिन तक इसके अंदर पानी नहीं जाए ख्याल रखिए, तो ये प्लांट आपका बहुत ही अच्छे से चलेगा, कभी भी प्लांट ख़राब नहीं होगा। ये जो प्लांट आपके सामने दिख रहा है, एक गलती हमसे हुई है, वो गलती आपसे शेयर करना चाहते हैं। ये सभी प्लांट को बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी थी, पत्तियाँ भी थी, लेकिन ऐसे ही समय में ही हमने फ्लावरिंग और पत्तियाँ होने के बाद हार्ड pruning कर दी थी। तो जो वाइट वाले फ्लावर थे वो प्लांट जो आपको दिखाया है उससे वाइट फ्लावर आते थे, तो बहुत ही अच्छे फ्लावर है उसके, उसे सीड पॉट्स आ रहा था, दो सीड पॉट्स थे, तो हमारा ध्यान नहीं रहा, हम कट करने में लग गए ब्रांचेस को जल्दी जल्दी, वर्क बहुत रहता है तो ध्यान नहीं गया, तो जो सीड पॉट्स आए थे वो भी कट हो गए, नहीं तो बहुत सारे हमारे पास फिर से न्यू प्लांट वाइट कलर के तैयार होते थे। जो प्लांट पे सीड पॉट आया था, फर्स्ट टाइम सीड पॉट आया था और उसके फ्लावर भी वाइट कलर के बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो ये एक गलती हो गई है, बड़ा पछतावा हो रहा है। एक दिन तो बहुत दुख हुआ, लेकिन अब क्या करें, गलती हो गई। गलती से ही सीखेंगे कि इसके बाद जब भी अडेनियम प्लांट की हार्ड pruning करनी है तो ध्यान से करेंगे। और आप भी अगर हार्ड pruning करना चाहते हैं तो एक बार आप चेक कर लीजिए, कहीं आपके प्लांट को सीड पॉट तो नहीं आया है, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, ये चेक करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास ग्राफ्टिंग वाले प्लांट है, उसको हार्ड pruning करना चाहते हो तो जो ग्राफ्टिंग वाला एरिया रहता है वो ध्यान में आ ही जाता है। जहाँ से ग्राफ्ट करते हैं वहाँ से दो तीन इंच चार इंच जगह छोड़ दीजिए, उसके ऊपर से कट करिए, नहीं तो एकदम नज़दीक से आप करेंगे तो प्लांट को हानि पहुँच सकती है, ग्राफ्टिंग पोर्शन को हानि पहुँच सकती है। इसलिए कभी भी ग्राफ्टिंग पोर्शन से थोड़ा दूर से ही तीन चार इंच से ही ऊपर कटिंग करें ब्रांच की, प्लांट की, नहीं तो आपका ग्राफ्टिंग वाला प्लांट ख़राब होने की संभावना हो जाती है। इस बात का ख्याल नहीं रखेंगे तो, तो इस तरह से ग्राफ्टिंग वाले प्लांट की आप कटिंग pruning कर सकते हो, तो ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। कटिंग pruning के बाद कोई भी प्लांट हो तो दस दिन के बाद गोबर के खाद का लिक्विड ज़रूर दीजिए। गोबर के खाद का लिक्विड देंगे प्लांट की ग्रोथ बहुत फास्ट होंगी, न्यू न्यू फुटाव भी बहुत जल्दी होगा और आपका अडेनियम का प्लांट फ्लावर से और पत्तियों से फिर से भर जाएगा, फिर से अच्छा लगने लगेगा। तो इस तरह से आप अडेनियम की हार्ड pruning के बाद, कटिंग के बाद ख्याल रखिए तो आपके प्लांट सभी स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे और अच्छे रहेंगे हमेशा के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, ओके, बाय।